ओम शांति। अब वो समय आ गया है जब हम सभी को संसार को बहुत बहुत श्रेष्ठ वाइब्रेशंस देने हैं। बाबा कहा करते थे कि तुम्हारी सकाश की संसार को बहुत बहुत ज़रूरत है, परंतु बहुतों ने इस पे ध्यान नहीं दिया। सकाश के मार्ग में व्यर्थ संकल्प, स्वार्थ, मैंपन, तेरा मेरा ये बाधाएँ हैं। हमारी सकाश पहुँच नहीं पाती अगर हमने अपने चारों ओर तेरे मेरे की बाउंड्री लगा ली है। तो समय हम सबको अब तेज़ी से पुकारने लगा है। अब तो किसी को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। कोरोना वायरस ने सबको सचेत कर दिया है, जगा दिया है, लेकिन कई लोगों को ठंडे भी कर दिया है। बाबा के बहुत बच्चे ठंडे हो गए थे, सो गए थे, डाउटफुल हो गए थे, पुरुषार्थहीन हो गए थे, बाबा को छोड़ रहे थे। बाबा माना शिव बाबा भगवान, जिसका हाथ पकड़ा था, जिससे बहुत जिससे बहुत वायदे किए थे, उसको छोड़ रहे थे, बहुत बड़ी गलती कर रहे थे। अब ये समय जगाएगा। अब समय बहुतों का शिक्षक बन गया, लेकिन अभी भी जो तेज पुरुषार्थ कर लेंगे वो भी महान बन जाएँगे। अभी अवसर खत्म नहीं हुए हैं, अवसर अभी भी बाकी हैं। और ये प्रभु प्लानिंग ही है इस ड्रामा में कि सभी को अब भिन्न भिन्न झटके देकर संपूर्णता की ओर ले चलना है, क्योंकि आखिर तो ये युग बदलना ही है। युग परिवर्तन की पहली प्रक्रिया हम सब देख रहे हैं, उसे गुजर रहे हैं। बहुतों को कड़वे अनुभव हो रहे हैं, कईयों को मीठे हो रहे हैं। कईयों को स्वपुरुषार्थ का समय मिल गया है तो कई घर में बैठे बोर भी हो रहे हैं। जिनका पुरुषार्थ अच्छा नहीं था, जिनको मुरलियों में रस नहीं था, वो बोरियत महसूस कर रहे हैं। लेकिन हमें स्वयं को आनंदित करना है और तैयार करना है सर्व खजानों से भरपूर करके, ताकि हमारे वाइब्रेशंस संसार की अनेक बेचैन आत्माओं को चैन दे सके। ये घटना तो कुछ भी नहीं है, सब घर में तो हैं, परिवार हैं, सुरक्षित हैं, खाना पीना मिल रहा है, कुछ विशेष बात नहीं है। लेकिन ऐसा समय आएगा जब अत्यंत पीड़ाएँ होंगी। धर्मराज का पाठ तेजी से चल चुका होगा। भारत में तो अभी शांति है, लेकिन कई विदेशों में तो बुरा हाल, धर्मराज का पाठ चालू हो गया। तो हम सभी पुनः जगें, समय को पहचानें इस खेल को साक्षी होकर हमें देखना ही है, क्योंकि जो कुछ होगा वही होना है। उसको संसार की कोई शक्ति बदल नहीं सकती। जैसे दिन रात का चक्र है, अब दिन पूरा हो रहा है, सूरज ढल रहा है, रात आने वाली है, कोई कहे हम इसे रोक ले, असंभव। रात गहरी होती जाएगी, फिर रात गहरी होकर वो भी समाप्त होगी, सूर्योदय होगा, कोई कहे ये न हो, ये भी संभव नहीं। इसलिए सृष्टि चक्र अपनी गति से चल रहा है। अब ये कलयुग सतयुग में चेंज होने के बहुत समीप आ गया है, तो हमें स्वीकार करना है। जो कुछ होगा वो हर एक के कर्मों के अनुसार होगा। प्रकृति के विरुद्ध जो हमने किया, प्रकृति हमारे विरुद्ध करेगी। मनुष्यों को हमने कष्ट दिया, मनुष्य हमें कष्ट देंगे। हमने जानवरों को खाया, अब वो हमें खाएँगे। ये सब हम साकार में, प्रैक्टिकल में देखेंगे। इसलिए जो कुछ होगा उसे स्वीकार करके हल्के रहना होगा, साक्षी भाव में रहना होगा, लेकिन अपने कर्तव्य भी करने होंगे। और कर्तव्य हैं सबको मदद करना, स्थूल में मदद करनी होगी और सूक्ष्म रूप में सबको सकाश भी देनी होगी। इसलिए रोज सवेरे शाम पंद्रह मिनट का समय आप निश्चित कर लें जब सबको वाइब्रेशंस देने हैं रोज। और जो बहुत अच्छे योगी हैं, जो बहुत अच्छे पुरुषार्थी हैं, वो इसी तरह अभ्यास करें। हम जुड़े हैं सर्वशक्तिवान से और हमसे जुड़ा है सारा संसार, संपूर्ण प्रकृति। शिव बाबा से वाइब्रेशंस लेकर हम सारे संसार में फैला रहे हैं। तो सकाश देने की निरंतर सेवा हम चालू करते रहें, इससे हमारे पुण्यों का खाता बढ़ता जाएगा, हमारा जीवन निर्विघ्न होता जाएगा, हमारी एकाग्रता बढ़ती जाएगी। पर इसके लिए ये परम आवश्यक है हम व्यर्थ में न रहें, नेट पे बहुत न रहें, टीवी आदि पे बहुत न रहें। व्यर्थ की जो चीज़ें हैं उनको जितना कम करेंगे उतना हम संसार को मदद कर सकेंगे। ओम शांति।